कि आपका oppo phone भी switch off nahi ho raha hai. जब भी आप अपने oppo phone को यहाँ से switch off करने जा रहे हैं, क्या आपको भी कुछ ऐसा ही एरर देखने को मिल रहा है? Try saying send a message, कभी सेट अ अलार्म, कभी ट्राई टू जेमिनी, कभी वॉइस असिस्टेंट का, कुल मिला के बहुत सारे ऑप्शन दे रहे हैं, लेकिन आपको पावर ऑफ और रिस्टार्ट का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर ये मैं अपने oppo phone में जो भी ऑन ऑफ बटन है उसको लॉन्ग प्रेस करूंगा, तो जैसे ही लॉन्ग प्रेस करूंगा तो वापस आप दूसरा एरर देखने को मिल रहा है, ट्राई now near me, कुछ ऐसा एरर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर मुझे पावर ऑफ और switch off का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों अगर आपके पास भी एक oppo कंपनी का कोई सा एक मॉडल का फोन है, तो ऐसे में अगर आपके oppo का फोन भी switch off nahi ho raha hai तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं जिस सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको अपनी आंखों के सामने इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो कौन सी वो सेटिंग है, आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या करना है, आपको इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना है। फिर आपको जो इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा PRESS, आपको प्रेस लिख के सर्च करना है। तो जैसे ही आप प्रेस लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने पांच छह ऑप्शन आएंगे। तो आपको क्विक एसेस, इमरजेंसी, SOS पर भी क्लिक नहीं करना है, press power button to end calls पर क्लिक नहीं करना है, जहां कॉल्स का ऑप्शन होगा इस पर क्लिक नहीं करना है। तीसरा ऑप्शन मिलता है turn on with volume button, volume button पर भी आपको क्लिक करना है। तीस चौथा ऑप्शन मिलता है आपको press and hold the power button, जो पावर बटन का ऑप्शन है आपको इस पर प्रेस करना है। तो जैसे ही प्रेस करेंगे तो अगेन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, press and hold the power button, तो आपको अगेन इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर मेन्यू को, वॉइस असिस्टेंट को। तो आपको पावर मेन्यू के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से डायरेक्ट से बैक आ जाना है। तो जैसे ही बैक आ जाएंगे, अब हम चेक करने वाले हैं कि हमारी इस सेटिंग्स को एनेबल करने से हमारी oppo मोबाइल फोन में switch off की प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई। उसको चेक करने के लिए जैसे हम अपने oppo फोन को यहाँ पर जो भी ऑन ऑफ बटन यहाँ से switch off करने जाएंगे, जैसा कि आप देखें अब यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट का भी ऑप्शन आ रहा है, पावर ऑफ का भी ऑप्शन आ रहा है। तो दोस्तों कुछ इस सेटिंग की मदद से आप जो अपने oppo फोन में इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.